हाई माई नेम इस हमादली और हमारे कोर्स एंड्रोइड एप्लिकेशन डिवेलप्मेंट का जो टॉपिक था लिस्ट व्यू उसके नहीं हम सिंपल लिस्ट व्यू को आज कम्प्लेट करेंगे लास्ट लेक्षर में हमने बात की थी कि जो हमारा जो कॉंटेंट है उसको शो करने के लिए जो हमने यहां भी यूज किया था इंड्राइट डॉट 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 सिंपल लिस्ट आइटम जो के लाइवरी पे वेलेबल था इसको हम खुछ से भी डिजाइन कर सकते हैं अपनी कस्टम इसकी लोकन फिल्ड डिजाइन कर सकते हैं यानिकि ऐसा हम लियाउट डिफाइन करेंगे जिसमें हमारी मर्जी के कलर, टेक्स साइज, बैक्डाउट कलर और जो टेक्स्ट का जो भी पॉंट पगारा है वो अपनी मर्जी से हम यहां पे सेट कर सकते हैं उसके बाद इसका कुछ भी नाम रख सकते हैं, let's say मैं इसका नाम रख देता हूँ, list item, जो एक item होगी इस list की, वो कुछ इस तरह से आपको visible होगी, जैसे हम इसको create करते हैं तो आप देखेंगे कि यहां में हमारे पास एक ही root item आएगी, जो के textview के नाम से है, let's say height is की मैं इसको wrap content कर देता हूँ, और width इसकी already defined है, इसके बाद इसके तरह जो further चीज़ें हमको define कर लेते हैं, let's say मैं कहता हूँ कि इसका जो text size होगा, वो 30 dp होगा, let's say मैं कहता हूँ कि इसका जो text color होगा, वो let's say hash red होगा, let's say, इसको margin दिया जाएगा, यह भी फिलहाल हम margin के बगार देख लेते हैं, फिर हम देखते हैं कि हमें इसकी जरूरत रही है, तो अभी फिलहाल हम इसको इसी के साथ देखते हैं, और simple जाकर यहां पर हमारी जो layout की file है, इसका नाम change कर देते हैं, पहले हमें android.r.layout लेका थ इसको emulator में देख लेते हैं, तो यह हमारे पास इसकी output आ रही है, text अपनी मर्जी का है, color हमारी मर्जी का है, I believe so के हमें थोड़ा सा इसके margin और padding add करने रही है, तो मैं यहां भी जाता हूँ, और simple padding set कर देता हूँ, let's say 10 dp, margin set कर देता हूँ, let's say 10 dp, margin set कर देता हूँ, let's say set कर सकते हैं, background को भी set कर रहते हैं, f0, f, f, uh, कुछ भी आप अपनी मर्जी से, कुछ भी RGB के combinations से color बना सकते हैं, although यह कोई अच्छा combination नहीं होगा, perfect combination नहीं होगा, लेकिन यह definitely है person की requirement के मतादु, अपनी मर्जी से set कर सकते है, so definitely यह कुछ अच्छा combination नहीं बना, मैं एक और combination try कर कर देख रहता हूँ, मैं इसको C0C0C0C0 के साथ माइट भी इसको पर टेटल लगा है इसमे भी यह आप इस तरह से background color change कर सकते हैं और आप उसका text color को change करते देख सकते हैं तो इस तेकर से आप अपनी custom जो इसकी है look and feel इसको define कर सकते हैं अभी हम थोड़ा सा एक शब और आगे जाते हैं और हम देखते हैं कि किसी लिस्ट आइटम के उपर click करने पर उसका जो हमें इस आइटम पर click हिया यह हमें कैसे पता चलेगा तो उसके लिए हम listeners को use करते हैं तो listener यहां पर जो हमारे पास available है list view के लिए on click listener तो हर view के लिए होता है list view दी एक view है तो set on click listener तो इसके पर लग जाएगा लेकिन वो पूरे list view पर लगएगा तो अगर हमें देखना हो कि list view की किस item पर click हुआ है तो उसके लिए हमारे पास एक और option available है जिसे हम कहते है set on item click listener तो item के पर हम इसको देखना चाहेंगे कि कौन सी item click हुई है उसके पास हमारे जिवास जो interface है जिसको implement करना है उसका नाम है on item click listener on item click listener के अंदर हमारे पास एक function है जिसको हमें override करना है जो कि abstract function है एक तो इसमें है parent, parent basically adapter views हम राज जी है कि यहाँ पर list view है यह जो function है set on item click listener यह ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ list view पर लगे वो और भी adapter views के पर यह apply हो सकता है जैसे grid view है यह और जिसमें भी है तो यहाँ पर जो parent है यह parent actually उस adapter view को refer कर रहा होगा यहाँ पर हमारे पास list view है तो इसको list view हम कह सकते हैं दूसरे नबर पर हमारे पास parameter है वो है view view basically वो layout है complete जिस layout के उपर हमारा data show हो रहा है जैसे भी हमने यहाँ पर layout बनाया list item के नाम से तो इस list item view को मैं कह सकता हूँ कि इसका जब इसने जावा के code में convert करके object create किया तो यह view उसको refer कर रहा है उस object को और each object को यह refer कर रहा है उसके दर linear layout के दर multiple objects लगे हो तो यह उसी hierarchy की साथ यहाँ भी view को define करेगा उसके बाद हमारे पास जो अगला parameter है वो है position position define करता है कि हमने जो data provide किया था चाहे वो array है यह data list है whatever जो भी है उसमे definitely किसी तर्टीब से data हम उसको pick कर रहे हैं तो जिस तर्टीब से हमने pick किया है उस तर्टीब में जो उसकी position मनती है यह हमें बता देगा और जो पहली position का data होगा वो 0 से start होगा long id basically उस view की id define कहरा है जो operating system understand करता है जैसे हमने यहाँ पे लिखा हुआ था list view की r.id.lv list तो यह इस id की base के उपर search करके ले आता है list view का object और एक data structure उसके अदर id का structure उसके अदर यहाँ पे integer variable है जिसके अदर उसकी id defined है तो यह basically वही वाली id यहाँ पे भी हमें receive हो रही होगी लेकिन list view की नहीं बलके उस view की जिस पे हमने tap किया है let's say अगर हम उस view का कुछ show करवाना चाहते हैं हम confirm करना चाहते हैं कि हमने उसी list view को tap किया है तो ऐसा करते हैं कि हमने उसके उपर जो को text लिखा है उसको toast करवा लोते है dot make text तो उसको जो requirement है उसकी यह है कि सबसे पहले उसको context चाहिए दूसरे नंबर पर उसको वो data चाहिए जो हमने show करवाना है let's say हमारे पास जो उपर array थी हम उस array का ही data यहाँ पर शो करवा रहते हैं उस array के पर जोल सी position पर जोल सा data था हमने show करवा दिया उसके बाद इसको let's चाहिए toast को के short duration के लिए आए के long duration के लिए चाहिए let's say मैं इसकी length long करनेता हूँ ठीक है जी और उसके बाद हमने end पर जब यह object return होगा तो इसको show करवाना है यहाँ पर अगर आप छोटा से देखें एक error आ रहा है के variable arrays excess from inner class need to be declared final तो चुके हमें यहाँ पर पता नहीं है के यह जो mr. का जो फंक्शन होता है यह इसी तर्तीब में call ही होता जिस तर्तीब में हम इसको लिख रहे हैं बलके यह तब call होता है जब कि event occur होता है तो जो within function जो भी variable होते है उनकी state का पता नहीं होता तो उस state को ensure करने के लिए कि वो state maintain रखेंगे हम क्या करते हैं कि उनको फिर final करते हैं क्योंकि अगर final नहीं करते हैं अगर उसकी state change है तो फिर हो सकता है कि जो हम यहाँ पर event call कर रहे हैं उसके गेंश यह function call हो वो हमें कुछ जीब गरीब behavior शोर करें तो इसलिए हम यहाँ पर उसको final करना जुरूरी हो जाता है otherwise अगर यह field होती class level की तो फिर इसलिए यहाँ पर problem नहीं करने की तो लेट से हम इसका टेक्स जोकर वागर रिख रहते हैं और जब मैं इसके क्लिक रहता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास load हो जाया है जैसे ही मैं जिस month के उपर click करूंगा यह मुझे उस month का नाम लीचे toast में बिखा रहा है अभी जूकर यह simple है तो इस चीज को देखने के लिए कि यह जो view है इसके अंदर जो value पड़ी है वो layout की पड़ी है तो मुझे पता है कि यह view जो root load है वो text view है तो मैं इसको text view में cast कर देता हूं जो view हमाइब पस इपर से आ रहा है कास्ट करने के लिए हम इसको एक्स को लिख किया है और let's say मैं इसके जाते हैं यहां के लिख करता हूं tv.backtext और उसके बाद जब मैं इसको call करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यह same output आ रही है लेकिन यह same output सिरफ इस case में ही आ रही है जर जरूरी नहीं है कि हर दफा टेक्स लगा हो कोई hierarchy भी हो सकती है हमें object के अंदर जाके further किसी sub-object को call करना पड़ सकते हैं तो अभी फिलाल मुझे पता था कि यह root node textview है तो इस वह जैसे हम पे easily algebra है अच्छा इसके लावा जैसे हमने listeners के अंदर देखा था कि on click listener होता है on long click listener होता है तो इसके अंदर भी set on item long click listener भी available है तो let's say हम उसको भी एक दफार ट्राइ करके देख सते हैं set on item long click listener ठीक है जी तो इसके भी जो parameters होते है on item long click इसका function है और उसके जो parameters हैं वह समवट same ही है जो के on item click के हैं तो इसको दोबारा हमें understand चाना है इसको फीडबैक देना होता है कि हमारा यह listener properly call हो गया है तो हम उसको return true करेंगे या false करेंगे let's say अब हम फड़ा सा यह देख लगते हैं कि हमने list में से किसी item को remove करना हो तो उसको भी देख लगते हैं तो यह दोनों चीजे एक साथ हम check चार लेंगे long click listener को भी और अगर किसी array के अंदर list view में से कुई item को remove करना हो तो वो कैसे करेंगे उसका simple सा त्रीका यह है कि हम उस array में से यह list में से उस object को remove कर लेंगे array में से चुके object को remove करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि array को redesign करना पड़ता है तो हम यहाँ पर array की जगा पर list ले लगते हैं ताकि उसमें से object को remove करना भी सान रहा है और थोड़ा साम यह भी देख लेते हैं कि अगर object उस लगी list हो तो भी इसको को फर्क में पड करेंगे तो इसको हम इनिशिलाइज भी करवा देते हैं लिस्ट को ठीक है अब और डॉट का फंक्षिन कॉल करेंगे तो उसके उन्दर पॉपलेट कर लिया है और अभी हम इसको पहले चला के देख लाते हैं कि क्या कोई आउट्पूट पर डिफरेंस तो नहीं आया अभी हम देख सकते हैं कि आउट्पूट सेम वैसी ही है जैसे हमने array के अंदर मिल रही तो फरक ही है कि पहले हमने two times month add किये थे अब हमने one time अलेट से अगर मैं यहां से किसी item को रिमूट करना चाहूँ करा तो मैं simple क्या करूँगा कि जो हमारे पास data की list available है उसमें से उस item को रिमूट करूँगा रिमूट के अदर मुझे position चुके उपर से आ रही है मैं उसी position को use करते हैं आइटम को रिमूट करते हैं लेकिन इस तरीके से रिमूट करने से आपका जो आइटम में वो तो रिमूट होजेगे list से लेकिन visually आपको फिर भी नदर आती हैं तो उसको लिए हमें क्या करना पड पड़ेगा adapter dot और उसको notify करवाना पड़ेगा data set है चेज़ यहां भी अगर आप देखें तो हमारे पास इसी तरी मन्त आ रहे हैं लेट से मैं किसी एक मन्त के पर अपल के पर लॉंग क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे एपल यहां से रिमूट हो जाए इसी तरह लेट से जून पे लॉंग क्लिक करता हूं तो यहां से रिमूट हो जाए अप्लिक करते हैं और इसी के साथ हम ने यह भी सीख लिया कि हमने लिस्ट में से किसी आइटम को रिमूट करना हो तो कैसे करना है तिसी चीज हम नहीं भी देखी कि Array के साथ भी data show करवाया जा सकता है और list के साथ भी करवाया जा सकता है Array के साथ normally वहला data show करवाते हैं जिसको हमने change नहीं करना होता और अगर हमने data को change करना है या उसके increase करना है या decrease करना है यहां पे छोटा सा जल्दी से एक layout clear कर लेते हैं linear layout create कर लेते हैं wrap content और wrap content ही रखते हैं इसको और अंदर हम एक edit text बूना लेते हैं इसको wrap content और let's say match parent कहरिया और इसके साथ हम इसको एक id दे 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 है edit text कर आप समें इसको id दे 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 और let's say hint इसको define कर देते हैं इसको एक इसको एक बड़िया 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 इसको एक के लिनियर लियाओट की ओरियंटेशन डिफाइन नहीं की थी और यहां पर जो बटन है यहां बटन के विजए टैक्स का जो गेट है उन्हेंने वन साइट का अब यहां ज़र हम इसका आपट देखे तो हमें तो इस दीचे से नदर आ रहा हुआ क्या अभी जहां का इसको भी आपट गया के हैं अभी जहां कर रहा है और रिक्वायर कर राठा था कर रहा लिएर और पॉर्ट के आप सब देखे नर्द कर रहा है और इसकी ओरिमे अर्टी विटिकलर इन दरी चाहित है अभी जो मेरे पास चीजपनी जएफ इस तरीके से है यहां पे आज नहीं जाते है जाते हम्गे केसी दर्ट पर मास कान माई आटपुत है जाते है जिस तरह से अहुनी सही है लेकिन उसके बाव विजूद करेंगे तो यहां से टेक्स उठाके मीचे इसको एड़ करेंगे अगर जाते हैं यहां पर और find view by id path.id. add. क्योंकि यह हमेशा मुझे view return करता है set on click listener view का function है तो मुझे इसको button के अंदर type class करने की की जुरूरत नहीं रहे हैं यहां पर मैं simple जो मेरे पास list है उसके अंदर add करना है मैंने किसको add करना है वो object add करना है इस object पर यहां पर जो मेरे text field करने लिखता है तो वो basically edit text करने लिखता है edit text का यहां पर object मुना लेते है et is equal to find view by id r.id. और यहांपर et text है नहीं पर यहांपर यहां पर मैं करता हूँ 80.get text .toString क्योंकि 4 sequence return करता है तो उसको string में यहां पर करना कर लेते है और अगेन तुझे adapter को क्या करना पड़ेगा notify data has यहां से मैं जो भी data add करूंगा वहांपर मुझे visible view अब इसको हम पिक करके देखते हूँ यहां से यहां से यहां से यहां से यहां पर मैं आपना नाम लिखता हूँ add करता हूँ आप देख सेके लिस्ट के लिए enter add होगा इसको भी रभू कर सकता हूँ let's say इसके जिए पर तुछ भी लिखना हो मैं इस तरीके से जो भी अब्जेक्ट हैं उनके उपर भी apply हो रहा let's say यहां पर मैंने यह आखरी आइटम भंदा के पर type करूँगा तो वह भी यहां पर नगराना शुर्ण तो listener कैसे apply करना है long listener कैसे apply करना है data add कैसे करना है तो उसके view को कैसे change करें next हम इंशाला देखेंगे कि हमने इस view को मजीद customize करना है यानि कि एक से ज़्यादा information complex information को शो करवाना है अभी तो हमने सब्सक्रेंग को शो करवा है complex information को शो करवाना तो कैसे करवा सकते है till then उसके लिए wait करते हैं लाफस करते है